हाय फ्रेंड्स, आज हम लेके आए हैं आप लोगों के लिए क्रिस्पी crispy jalebi ki recipe. फ्रेंड्स, आज की वीडियो देखने के बाद से आप लोग को जलेबी बनाना बहुत ही आसान लगने वाला है, क्योंकि ये जलेबी एकदम instant बनके तैयार हो जाती है। फ्रेंड्स, पाँच से दस मिनट में हम इस जलेबी को बना के तैयार कर लेंगे और साथ ही बहुत ही क्रिस्पी भी बनती है और टेस्ट आपको एकदम मार्केट वाला मिलेगा। तो देखिए, मैं यहाँ पे तोड़ के भी दिखा रही हूँ कितनी क्रिस्पी बन करके तैयार हुई है और इसने बहुत अच्छे से चाशनी को भी सोख लिया है। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं यम्मी सी टेस्टी सी रेसिपी को बनाना। तो इसको बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक कप चीनी ली है और सेम उसी कप से एक कप पानी लेंगे। मेजरमेंट बहुत ईजी है फ्रेंड्स इसका, एक कप चीनी के साथ एक कप पानी जाता है। तो आप किसी भी मेजरिंग कप से या फिर कटोरी से भी मेजर कर सकते हैं। क्वांटिटी की बात करें तो 85 ग्राम के आसपास चीनी है। तो देखिए, उसको हमने रख दिया बॉईल होने के लिए, हमें चाशनी बनानी है और उसके बाद से हम यहाँ पे तैयारी कर लेते हैं जलेबी बनाने की। तो उसके लिए हमने यहाँ पे डेढ़ कप मैदा लिया है। जिस कप से हमने चीनी को मेजर किया था सेम उसी कप से हम यहाँ पे डेढ़ कप मैदा डालेंगे और एक चम्मच हम डालेंगे कॉर्नफ्लोर। तो फ्रेंड्स, ये कॉर्नफ्लोर डालना ज़रूरी होता है, इससे क्या होता है बहुत ही क्रिस्पी बनती है, लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। और उसी के साथ में एक चम्मच डालेंगे घी और एक सैसी डालेंगे इनो का। तो आप ब्लू वाला इनो यूज़ कर सकते हैं, फिर ग्रीन वाला यूज़ कर सकते हैं, दोनों में से कोई एक ही यूज़ करिएगा। उसके बाद से इसको बढ़िया से हाथों से मिक्स कर लीजिएगा। फिर थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इस तरीके से इसको हम एक डो फॉर्म में बना लेंगे। तो एक बार में फ्रेंड्स सारा पानी हमको नहीं डालना है। इस पूरे बैटर को रेडी करने में पूरा हमको एक कप पानी लग गया था। तो डेढ़ कप मैदे के लिए हमारा एक कप पानी परफेक्ट था। तो आप उस हिसाब से ना डालें, आप कंसिस्टेंसी का ध्यान रखें। देखिए, इस प्रकार की कंसिस्टेंसी हमको चाहिए फ्रेंड्स कि हम इसको उठाएं तो ये गिरे ना जल्दी। देखिए, मतलब एकदम रिबन फॉर्म में गिरे, टूटना नहीं चाहिए। देखिए इस तरह से। तो इसी प्रकार की कंसिस्टेंसी का ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, ऐसा ही बनाना है हमको। और उसके बाद अगर आपका ये बैटर आपको लगता है कि ज़्यादा पतला हो गया है तो आप इसमें मैदा ऐड कर लें, उससे ये बहुत सही हो जाएगा। हालांकि हमारा जो बैटर था वो एकदम परफेक्ट बना था। और उसके बाद से इधर हम लेंगे एक पाइपिंग बैग और एक गिलास में इस तरीके से रख देंगे इसको और साइड से फोल्ड कर देंगे। और उसके बाद से यहाँ पे हमारा जो बैटर था उसको हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, इसमें आपको बैटर रखने की भी कोई ज़रूरत नहीं है, हम इसे instant ही बना करके तैयार करेंगे। तो फ्रेंड्स, हमारी जो कोन है वो यहाँ पे तैयार हो चुकी है। अगर आपके पास इस प्रकार के पाइपिंग बैग नहीं है तो आप नमक की थैली का भी यूज़ कर सकते हैं, फिर दूध वाली जो पॉलीथीन होती है उसका भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छी बनती है। और उसके बाद से इधर हमारी जो चाशनी थी ये, ये भी धीरे धीरे बॉईल आ रहा है इसमें, तो इसे अच्छे से पकने देंगे। पकने के बाद से हमने यहाँ पे थोड़ा सा फूड कलर ऐड किया friends, orange food colour add किया हमने। अगर आप चाहें तो ऑरेंज फूड कलर ऐड कर सकते हैं या फिर केसरी येलो कलर जो होता है उसको भी आप यूज़ कर सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा कलर आता है। क्योंकि हम मार्केट स्टाइल बना रहे हैं फ्रेंड्स, तो इसमें कलर ऐड करना बहुत ज़रूरी है। थोड़ा सा हमने इसमें नींबू भी डाला था, जिसकी वजह से चीनी की क्रिस्टल नहीं जमेगी फ्रेंड्स जलेबी पे, और जलेबी हमारी एकदम ही क्रिस्पी क्रिस्पी बनकर तैयार होगी। तो अब हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं इसको। तो देखिए पूरा प्रॉपर एक तार की चाशनी भी नहीं बन रही है फ्रेंड्स, इसी प्रकार की चाशनी हमको चाहिए। चाशनी गाढ़ी भी नहीं होनी चाहिए, पतली भी नहीं होनी चाहिए, जैसे मैंने बताया उसी प्रकार का रखिएगा। और इधर हमने कढ़ाई में घी गरम किया है। घी गरम करने के बाद से देखिए इस तरीके से डालना है हमको, क्योंकि हमने इनो का यूज़ किया है फ्रेंड्स इसमें, इसकी वजह से जलेबियाँ जो है बहुत ही क्रिस्पी होती है और फूलती भी है। तो आप लोग देख सकते हैं जब मैं इसको तेल में डाल रही हूँ, सॉरी तेल नहीं ये घी है, हमने यहाँ पे घी गरम किया था। आप चाहें तो घी में बना सकते हैं या फिर रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं। तो जब हम इसको घी में डालेंगे तो किस तरीके से ये फूल जा रही है। और एक चीज़ और फ्रेंड्स देखिए, जलेबी को अगर आप इस तरीके से घुमा के खुला छोड़ देंगे तो ये फैल जाएंगी, तो इसलिए इस तरह से एक के ऊपर एक बनाना ज़रूरी है। और देखिए कितना अच्छा से ये फूल जा रहा है, ये खुलेंगी नहीं, तो इस चीज़ का ध्यान रखें फ्रेंड्स। और एक चीज़ और मैं क्लियर करना चाहूँगी, मैं यहाँ पे इस बैच में थोड़ी सी पतली जलेबियाँ बना रही हूँ। जो जलेबी पतली होती है वो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी होती है, तो जिन लोगों को crispy jalebi खानी हो वो थोड़ा सा कोन का जो कट है, आगे से जो कट लगाते हैं वो थोड़ा सा छोटा ही रखें। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारी जो जलेबी है वो एक तरफ से सीख गई है। अब देखिए मैं इसको पलट के दूसरे साइड से भी सेक लूँगी, फिर हम इसको निकाल लेंगे। तो ये इसका परफेक्ट कलर है फ्रेंड्स, बस अब हम इसको निकाल लेंगे। तो क्योंकि जैसे कि मैंने बोला आप लोगों को कि ये थोड़ी सी पतली वाली तो इससे ज़्यादा कलर इसका लाल ना करें फ्रेंड्स, बस अब ये हो गया है, इतने पे इसको निकाल लेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा दिख रहा है देखने में ये। तो अब मैं यहाँ पे दिखाती हूँ आप लोग को थोड़ी सी मोटी जलेबी बनाना। तो इसके लिए फ्रेंड्स हमने थोड़ा सा बड़ा कट लगा लिया है इसमें, जिसकी वजह से आप लोग देख सकते हैं कितनी सुंदर लग रही हैं जलेबियाँ देखने में। तो आप लोग इस तरीके से भी बना सकते हैं। तो जैसा भी पसंद हो फ्रेंड्स आप उस तरह से बनाएं। और आप लोग देख सकते हैं जब हम इसको डाल रहे हैं तो कितनी अच्छी तरीके से फूल जा रही है। तो इसी प्रकार से होती है ना फ्रेंड्स जलेबियाँ। तो बहुत ईजी है फ्रेंड्स घर पे जलेबी बनाना, आप लोग भी एक बार ज़रूर इस तरीके से ट्राई करके देखें। और जब ये फूल जा रही हैं तो ये अपने आप घी में तैरने लग रही हैं, देख सकते हैं आप लोग। तो जैसे जैसे नीचे से पकेंगी वैसे ही ऊपर तैरने लगेंगे। तो ये इसका परफेक्ट साइन है। अब इसको पलट देते हैं फ्रेंड्स, तो आप लोग देख सकते हैं ये भी देखने में कितनी सुंदर लग रही है। तो I hope friends आप लोग को हमारी रेसिपी अच्छी लग रही होगी। लग रही होगी तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। साथ ही अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, फर्स्ट टाइम वीडियो को वॉच कर रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। हम ऐसी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ आप लोग के लिए लेके आते रहेंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमने जलेबी बनाने के बाद से इसमें डिप करके रखी थी चाशनी में। चाशनी हमारी अभी नॉर्मल गर्म है। तो फ्रेंड्स अगर आप लोग को क्रिस्पी crispy jalebi खाना पसंद है तो आप जलेबी को डालें और एक मिनट के लिए बस उसमें रखें और फिर निकाल लें, क्योंकि इसमें डिप करके छोड़ेंगे तो ये बाद में जो जलेबियाँ हैं वो क्रिस्पी नहीं रहती हैं, सॉफ्ट हो जाती हैं। तो हमें तो क्रिस्पी crispy jalebi चाहिए, इसलिए हम इसको डालेंगे और पूरा अच्छे से प्रॉपर इसको चाशनी में डिप कर देंगे, फिर हम निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इसमें जलेबी का कितना अच्छा शेप आया है। आप कोई भी नहीं कह सकता कि आपने जलेबियाँ घर में बना के तैयार की हैं। तो एक बार हमारी तरफ से ये जलेबी की रेसिपी ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स, आप लोग को बहुत पसंद आएंगी। और सच मानिए ये जलेबी 10 से 15 मिनट में बन करके तैयार हो जाती है। आप एक बार ट्राई करके देखिएगा। और लीजिए फ्रेंड्स, मिनटों में हमारी प्लेट भर जलेबी बन करके तैयार हो गई है। सिर्फ डेढ़ कप मैदे से हमने इतनी सारी जलेबी बना के तैयार की है और एकदम मार्केट स्टाइल बहुत टेस्टी लगता है खाने में। और इन्होंने बहुत अच्छे से चाशनी को सोखा भी है। बाकी देख सकते हैं बनी कितनी अच्छी है। तो आप लोग इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स। तो आप लोगों ने देखा इसको बनाने के लिए हमको ना तो घंटों की मेहनत लगी, ना ही हमने इसे बहुत टाइम के लिए फर्मेंट करके रखा। एकदम instant crispy crispy jalebi हमने बना के तैयार की हैं फ्रेंड्स। तो देखिए जो पतली वाली हमने बनाई थी ना, वो कितनी क्रिस्पी बन के तैयार हुई है। तो जितनी क्रिस्पी ये बनती है उतनी ही क्रिस्पी हमने जो दूसरी जलेबी बनाई थी वो भी बनती है। तो फ्रेंड्स आप कभी भी गेस्ट आ रहे हों या कोई भी फेस्टिवल हो, आप इन जलेबियों को ज़रूर बनाइए और लोगों को सर्व करिए। सब लोग आपकी बहुत तारीफ़ करने वाले हैं। तो देखिए जो हमने मोटी वाली बनाई थी वो भी आपको तोड़ करके दिखा दी। तो आप लोग देख सकते हैं कितना यम्मी, कितना टेम्पटिंग बन के तैयार हुआ है ये। तो आई होप फ्रेंड्स आप लोग को हमारी रेसिपी अच्छी लगी होगी। लगी होगी तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.